नमस्कार मित्रों, Elwin classes के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम विवेक है। भारतीय इतिहास में जो घटनाएँ पहली बार होती हैं या बहुत कम ही बार देखने को मिलती है, वह इतिहास का रूप ले लेती है। और जब इतिहास हमारे सामने वर्तमान के रूप में उपस्थित हो जाता है तो उस पर बात करना लाजमी हो जाता है। वैसी ही कुछ परिस्थितियाँ अठारहवीं लोकसभा के गठन के बाद भारत में देखने को मिली। भारत की जो लोकतंत्रात्मक संसदीय प्रणाली है उसमें यह व्यवस्था या यह चलन चला आ रहा है कि जो लार्जेस्ट पार्टी होगी उसका लोकसभा का अध्यक्ष उसी दल का होता है और जो डिप्टी स्पीकर का पोस्ट होता है वह विपक्ष को दे दिया जाता है। उससे इतर हटते हुए एक मुख्य पोस्ट होता है प्रोटम स्पीकर का। प्रोटम स्पीकर का काम यही होता है कि जो नवनिर्वाचित सदस्य होते हैं उनको आप शपथ दिलवाएंगे। तो जो प्रोटम स्पीकर का पद होता है वह सदन का सबसे वरिष्ठतम सदस्य चुना को चुना जाता है। प्रोटम स्पीकर को लेकर पक्ष और विपक्ष में विवाद की स्थिति आ गई। विपक्ष चाहता था कि आठ बार से सांसद चुने गए लोकसभा का सदस्य निर्वाचित हुए कि सुरेश को रखा जाए, लेकिन जो सत्ता पक्ष है अर्थात एनडी गठबंधन ने किसी दूसरे व्यक्ति को प्रोटम स्पीकर बना दिया, बवाल खड़ा हो गया। तब विपक्ष ने यह दावेदारी कर दिया कि अब जो लोकसभा के अध्यक्ष का पद है, लोकसभा के स्पीकर का पद है, अब उस पर चुनाव होगा और जो सबसे वरिष्ठ लोकसभा के सदस्य है उन्हीं को विपक्ष ने लोकसभा प्रेस लोकसभा के स्पीकर के रूप में चुनाव मैदान में ला दिया। एनडीए के तरफ से पिछली बार लोकसभा के अध्यक्ष रहे ओम बिरला को मैदान में उतार दिया गया। बहरहाल अगर पार्टी जो पक्ष है वह तो सत्ता में सीन है और अगर चुनाव होता है तो कौन लोकसभा का स्पीकर होगा यह तो पूर्व निर्धारित ही था। ओम बिरला को दोबारा loksabha speaker के रूप में चुन लिया गया। लेकिन अब एक निर्विरोधन की बात होती है, सर्वसम्मत की बात होती है और दूसरा अगर उसी पद के लिए अगर निर्वाचन की बात हो गई, चुने जाने की बात हुई, अर्थात विपक्ष में आपके सामने आपके प्रतिपक्ष में कोई आप ही जैसा उम्मीदवार खड़ा हो तो यह स्थितियां कुछ अजीबो गरीब हो जाती है। आज की इस पूरे सेशन में हम बात करेंगे लोकसभा अध्यक्ष के बारे में। लोकसभा के अध्यक्ष का पद क्यों इतना महत्वपूर्ण होता है, क्या कभी लोकसभा के अध्यक्ष ने के पद ने सरकार को गिराने का भी काम किया है, उसके बारे में भी हम किसी वीडियो में पूरी डिटेल से बात करेंगे। बहरहाल आइए इस वीडियो सेशन में हम बात करेंगे कि एनडीए और india के बीच loksabha speaker पद को लेकर जंग क्यों हो गई है। प्रारंभ करने के पहले हम खबर को जानेंगे, लोकसभा अध्यक्ष के परिचय को जानेंगे, अध्यक्ष पद की क्या भूमिका होती है उसको जानेंगे और अध्यक्ष पद की भूमिका, अध्यक्ष की भूमिका और उनकी क्या शक्तियां हैं और अध्यक्ष का निष्कासन कैसे किया जाता है, क्या कोई संवैधानिक प्रावधान है या गैर संवैधानिक प्रावधान है या एक चली चल, चली चली आ रही परंपरा ही है। तो इस पर भी नजर डालेंगे। आइए खबर को देखते हैं। अठारहवीं लोकसभा द्वारा कामकाज शुरू हो गया, सांसदों की शपथ की प्रक्रिया समाप्त हो गई। अगला चरण लोकसभा अध्यक्ष के चुनाव का होता है। इस बार, इस वर्ष पहली बार प्रक्रिया में बदलाव हुआ है। जो ऐतिहासिक हमारी पृष्ठभूमि रही है उसमें इतिहास में कभी भी लोकसभा के अध्यक्ष पद के लिए चुनाव नहीं हुआ है। सार्वजनिक या सर्वसम्मति से ही उसको चुन लिया गया है। लेकिन इस बार यह पद चर्चा में इसलिए आ गया है loksabha speaker का, क्योंकि इस पद के लिए भारतीय इतिहास में पहली बार चुनाव हो रहा है और दो सत्ता का उम्मीदवार और विपक्ष का उम्मीदवार आमने सामने हैं। बहरहाल Om Birala जो सत्ता पक्ष के उम्मीदवार थे वह पुनः दोबारा लोकसभा अध्यक्ष अर्थात अठारहवीं लोकसभा के अध्यक्ष के लिए निर्वाचित चुन लिए गए हैं। समर्थन के एवज में डिप्टी स्पीकर की पोस्ट की मांग होती है, जो हमारी संसदीय प्रक्रिया है कि विपक्ष समर्थन कब देगा स्पीकर के लिए, जब उसे डिप्टी स्पीकर का पद मिलेगा। प्रोटेम स्पीकर को लेकर संसदीय प्रथा का भी पालन नहीं किया गया है। जो भर्तृहरि जो भर्तृहरि महताब हैं वह सात बार के ही लोकसभा सदस्य हैं, जबकि कोडिकुन्निल सुरेश जो loksabha speaker के उम्मीदवार हो गए थे विपक्ष के, इनको प्रोटेम स्पीकर ये आठ बार लोकसभा चुनाव जीते हैं और आठवीं बार लोकसभा के सदस्य। तो इस हिसाब से देखा जाए तो सदन के सबसे वरिष्ठतम सदस्य ये होते हैं। और जो हमारी संसदीय परंपरा चली आई है उसमें जो वरिष्ठतम सदस्य होता है लोकसभा का, उसी को प्रोटेम स्पीकर चुना जाता है। प्रोटेम स्पीकर नहीं चुनने जाने की इस प्रथा का उल्लंघन करते हुए एनडी गठबंधन की सरकार ने सात बार के अर्थात के सुरेशम से जूनियर जो लोकसभा के सदस्य हैं उनको प्रोटेम स्पीकर बना दिया गया, जिनका नाम भर्तृहरि महताब है। तभी यह चीजें ज्यादा जूझती हुई नजर आई और चर्चा में आ गई और एक विवाद का बिंदु बन गई। इसी का विरोध करते हुए विपक्षी दलों द्वारा एक अपना उम्मीदवार खड़ा किया गया और उसी उम्मीदवार का नाम था कोडिकुन्निल सुरेश अर्थात के सुरेश। यह इतिहास में पहली बार चुनाव होगा। अब बात करते हैं लोकसभा अध्यक्ष के एक परिचय के बारे में। एक सामान्य जानकारी को भी रखना जरूरी है। जो लोकसभा का अध्यक्ष होता है एक जीवंत एवं गतिशील संस्था है। लोकसभा पांच वर्षों का कार्यकाल होता है, बार बार बदलती है। पांच वर्षों के बाद यह पुनः नई लोकसभा का गठन हो जाता है तो नया लोकसभा का अध्यक्ष चुन लिया जाता है। तो यही कह रहा है कि जो लोकसभा है एक जीवंत मतलब जीवित और गतिशील संस्था है। संसद के प्रत्येक सदन का अपना पीठासीन अधिकारी होता है। लोकसभा के लिए एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष और राज्यसभा के लिए सभापति और उपसभापति। यही कह रहा है कि जो संसद का प्रत्येक सदन होता है उसके लिए एक लोकसभा का अध्यक्ष हो जाएगा और एक उपाध्यक्ष हो जाएगा, स्पीकर और डिप्टी स्पीकर। वहीं अगर राज्यसभा की बात करें तो राज्यसभा में क्या होता है, सभापति होता है और एक उपसभापति होता है।
वहीं संसद के कार्यों के निष्पादन में उसकी वास्तविक आवश्यकताओं और समस्याओं से निपटने में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका भी होती है। अध्यक्ष का पद है वह भारत के संविधान के अनुच्छेद तिरानवे में यह कहा गया है कि अध्यक्ष और उपाध्यक्ष दोनों के चुनाव का प्रावधान दिया गया है। अध्यक्ष सदन का संवैधानिक और औपचारिक प्रमुख भी होता है। इतिहास यह कहता है, इतिहास मतलब हमारे लोकसभा का इतिहास, संसदीय इतिहास भारत के। स्पीकर एवं डिप्टी स्पीकर की संस्थाएं भारत में 1921 में भारत सरकार के अधिनियम 1919 के प्रावधानों के तहत यह लाया गया था और भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा नया नामकरण अध्यक्ष और उपाध्यक्ष कर दिया गया। इसका नामकरण जो नया है अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, अर्थात लोकसभा का अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का नामकरण जो हमारा भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत कर दिया गया, इसी के तहत भारत के ज़्यादातर जो अनुच्छेद हैं उनको शामिल कर लिया गया है। अब अध्यक्ष पद का चुनाव कैसे होता है, उसके लिए मानदंड क्या है, तो भारत के संविधान के अनुसार अध्यक्ष को सदन का सदस्य होना आवश्यक है, कोई अन्य मापदंड नहीं है। जो सदस्य कौन लड़ेगा चुनाव उसके लिए क्या है, लोकसभा का सदस्य होना आपको जरूरी है। इसके अलावा कोई अन्य मानदंड नहीं है, क्योंकि लोकसभा का अगर आप सदस्य हैं, निर्वाचित हैं, तो वह आप सभी मानदंडों को पूरा करते होंगे, तभी लोकसभा सदस्य निर्वाचित होने के लिए आप चुनाव लड़े होंगे और जीत कर आए हैं, निर्वाचित होकर आए हैं, तो आप उसकी योग्यता रखते हैं। मतदान, अध्यक्ष का चुनाव सदन में उपस्थित एवं मतदान करने वाले सदस्यों के साधारण बहुमत द्वारा लोकसभा के सदस्यों में से किया जाता है। लोकसभा के सदस्य जितने हैं उनमें 50% से ज़्यादा वोट जो पा गया वो उसी को हम साधारण बहुमत करते हैं, अर्थात दूसरे शब्दों में कहें कि लोकसभा में उपस्थित। अध्यक्ष का कार्यकाल, अध्यक्ष अपने चुनाव की तारीख से अगली लोकसभा की पहली बैठक तक रहता है। बैठक के ठीक पहले पांच वर्षों के लिए पद पर बना रहता है। कि जो अध्यक्ष होता है वह पुनः निर्वाचित होता है। अभी आपने देखा कि जिस अध्यक्ष पद के लिए चुनाव होना था Om birala और K.Suresh में, तो Om birala ने ध्वनिमत से चुनाव जीत लिया है और Om birala पुनः सत्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष के बाद अठारहवीं लोकसभा के अध्यक्ष निर्वाचित किए गए हैं। लोकसभा भंग होने पर अध्यक्ष अपना पद खाली नहीं करता है और नवनिर्वाचित लोकसभा की प्रथम बैठक तक अपने पद पर बना रहता है जब तक नई लोकसभा के अध्यक्ष का चयन न हो जाए। आगे अध्यक्ष की भूमिका और शक्तियां क्या होती हैं, यहाँ अध्यक्ष से तात्पर्य लोकसभा अध्यक्ष से है। तो लोकसभा अध्यक्ष सदन के भीतर अंतिम व्याख्यानकर्ता के रूप में होता है, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करता है। जो संयुक्त बैठक होती है उसकी अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करता है। लेकिन प्रश्न यह भी उठता है कि जो स-, जो संसद की संयुक्त बैठक होती है, संयुक्त अधिवेशन होता है, उसका आह्वान कौन करता है? कमेंट बॉक्स में आप बताइएगा। आगे कोरम की अनुपस्थिति में सदन की बैठक को स्थगित करने का अधिकार। कोरम क्या होता है? जितनी सदस्य संख्या है उसका एक बटा दस अगर उपस्थित नहीं है तो कोरम की गणपूर्ति नहीं होती है, उसी स्थिति में यह क्या कर देता है? रद्द कर देता है। निर्णायक मत देने का अधिकार होता है। अगर पक्ष और विपक्ष में किसी मुद्दे को लेकर वोटिंग हो रहा है और बराबर मत हो गया तो उस निर्णायक मत की भूमिका कौन अदा करता है? लोकसभा अध्यक्ष।
धन विधेयक पर अंतिम निर्णय दो प्रकार के विधेयक होते हैं, एक धन विधेयक और एक साधारण विधेयक। तो जो धन विधेयक होता है, कौन सा विधेयक धन विधेयक है या नहीं है, इस पर अंतिम फैसला देने का अधिकारी लोकसभा अध्यक्ष होता है। भारतीय संसदीय समूह जो होता है उसके सदस्य होते हैं, संसदों की अयोग्यता का निर्धारण करता है, संसदीय समितियों का गठन करते हैं, सदस्यों की नियुक्ति और कई समितियों के अध्यक्ष भी होते हैं। बहरहाल अध्यक्ष की भूमिका और शक्तियां बहुत ज़्यादा हैं। अध्यक्ष होते हैं उनके निष्कासन की बात कर लेते हैं। तो जो अध्यक्ष का निष्कासन होता है उसके लिए क्या-क्या परिस्थितियां मौजूद होनी चाहिए। तो यदि वह लोकसभा का सदस्य नहीं रह जाता है तो अध्यक्ष, जैसे मान लीजिए कि Om Birala हैं, सत्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष हैं, फिर अठारहवीं के लिए चुन गए, लेकिन अठारहवीं लोकसभा का अध्यक्ष न चुने जाने तक वह लोकसभा के अध्यक्ष पद पर बने रहते हैं। उसी दरमियान अगर वह कहीं से लोकसभा के सदस्य के रूप में निर्वाचित नहीं होते हैं तो वह नहीं बनेंगे, वही बात कह रहा है। अगर वह उपसभापति को पत्र लिखकर इस्तीफा दे दे, प्रश्न यह भी पूछा जाता है कि जो लोकसभा का अध्यक्ष होता है वह अपना इस्तीफा किसको देता है, तो लोकसभा के उपाध्यक्ष को। उन्होंने उन्हें लोकसभा के सभी सदस्यों के बहुमत से पारित प्रस्ताव के द्वारा भी हटा दिया जाता है। अधिसूचना, ऐसा प्रस्ताव केवल चौदह दिन की अग्रिम सूचना देने के बाद अगर किसी लोकसभा अध्यक्ष को हटाना है सर्वसम्मति से, तो क्या करेंगे, उसको हटाने वाली जो प्रक्रिया प्रारंभ करनी है उसके चौदह दिन पूर्व उसको क्या कर देंगे, लोकसभा अध्यक्ष को सूचित कर देंगे। जब अध्यक्ष को हटाने का प्रस्ताव सदन में विचाराधीन हो तो वो बैठक में उपस्थित हो सकता है, लेकिन अध्यक्षता नहीं कर सकता है। अगर हटाने का प्रस्ताव Om Birala पर चल रहा हो, समझाने के लिए कह रहा हूँ, तो अगर किसी भी अध्यक्ष पर, लोकसभा के अध्यक्ष पर हटाने का उसको प्रस्ताव, निष्कासित करने का प्रस्ताव सदन में चल रहा हो, तो अध्यक्ष तो होता है लेकिन अध्यक्षता नहीं करता है। अध्यक्षता कौन करता है? जो लोकसभा का उपाध्यक्ष होता है। यह पूरी प्रक्रिया रहे कि एनडीए और india में लोकसभा अध्यक्ष के पद को लेकर चुनाव हुआ, जो पहली बार देखा गया है हमारे भारतीय इतिहास में, संसदीय इतिहास में। बहरहाल Om Birala दूसरी बार, लगातार दूसरी बार लोकसभा के अध्यक्ष निर्वाचित हो गए हैं, चुन लिए गए हैं चुनाव के माध्यम से। K.Suresh ध्वनिमत से चुनाव हार गए हैं। यह पूरी प्रक्रिया रही। आपको हमारा वीडियो सेशन कैसा लगता है कमेंट बॉक्स में अपने विचार दीजिएगा। पुनः नई कक्षा के साथ उपस्थित होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।